कर दो अब यूद्व कर दो अपर यूदू अपर अप्रेंज अलाइन एजुकेशन गुरू यूट्यूग चैनल में आपका स्वाब आता है अगर अभी तक आपने अमार वीडियो का सबस्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए नीचे दिएगे सबस्राइब और बेल बटन पर क्लिक कीजिए आज हम पढ़ेंगे नॉन कम्यूनिकेबल डिसीज के बारे में और उनको कैसे रोका जा सकता है नॉन कम्यूनिकेबल डिसीजीज मतलब डिसीजीज जो कभी फैलते हैं उसमें पहले हैं नाइट ब्लाइडनेस इसमें हमको हाथ में देखा नहीं जा सकता है और पूर नाइट में भी यह विटामिन एक की कमी की विज़े से हो सकता है हमको ग्रीन लीफी वेडिटेबल्स, पपयास, क्यारोट्स, मैंगोज, मिल्क, बटर और एग योग खाना चाहिए दूसरे नुमर पर आता है बेरी बेरी इसमें हमको वीकनेस वील होती है यह विटामिन बी वन की कमी के विज़े से होता है हमको मिल्क, पीज, सीडियल्स और ग्रीन वेडिटेबल्स खाना चाहिए बाद में तीसरे नुमर पर आता है सकर्वी यह विटामिन ची की वज़े से हो सकता है इसमें पूरा बाड़ी सूज जाता है हमको अमला, ओरेंज इस, लेमन्स और टॉमेटों खाना चाहिए जोचे नुमर पर है अनेमिया इसमें हमको विकनेस बहुत फील होती है यह आयन की कमी के वज़े से हो सकता है हमको ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जैसे की स्पीनट बाड में फ्रूट्स जैसे की एप्पल्स और ग्वावास बाड में ठेगरी और मीट खाना चाहिए बाड में पांचवे नंबर पर है गोईटर इसमें गले का आगे का भाग पूरा सूज जाता है यह आयवडीन की कमी की वज़ाए से हो सकता है हमको लोडाइस्टी सोल्ट ज्यादा लेना चाहिए बाड में छट्थया नंबर पा रहा है अस्योपोरोसिस इसमें बोंस वीक हो जाते है और सॉफ्ट पी यह कैल्शियम और मिंडरल की कमी की वज़ाए से हो सकता है और इंबेलेंस्ट पोटेजियम सोडियम और मेगनेजियम का हो सकता है हमको मिल्क एग्स मीट फिश और ग्रीन लीफी वेजेटेबल्स खाने चाहिए और अखेर में आता है रिकेट्स यह इसमें भी सॉफ्टनिंग ऑफ बोंस ही होता है यह लेग्स के बोउस भी सॉफ्ट हो जाते है और नीज के नॉक्स भी यह विटामिन डी की कमी की वज़ाए से हो सकता है हमको मिल्क खाना है मिल्क पीना चाहिए और मिल्क प्रोडाक्ट्स खाने चाहिए बाद में खारे पानी के फिश खाने चाहिए जिसके उल्यासे इसको रोका जा सकता है थैंक्यू कितने चाहिए कितने शज components कितमों गचाहिए और पॉक्या के ऊच मिल्क कितने चाहिए तरियो कितमोंक्या भुक्या कितने कितने डीज की भी